जै माकाली आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मित्रो आपके अपने ही यूटूब चैनल पे इस चैनल पे जितने भी उपाय, मंत्र, प्रयोग जितने भी आपको बताए गये हैं वह सिर्फ सद उपयोग के लिए है अर्थाद आप अपने प्यार को पाने के लिए बस करें अपनी स्वार्थ और अपनी वाशना के पूर्ति के लिए किसी भी उपाय वह प्रयोग को ना करें क्योंकि अगर आप सक्ते में हैं तो निश्चित तोर पर वह व्यक्ति आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आप उसके प्रति समर्पित है अगर आप यह मन में रख लिए हैं क कि आप उसका ही हैं उससे ही साधी करेंगे तो निश्चित तोर पर ये जो ब्रह्मान की सक्तिया होती है वो पूर्ण रूप से आपके साथ कार्य करने लग जाती है। आज मैं आपको बहुत ही सिद्ध वश्यकरन मंत्र प्रयोग बताऊंगा। इस मंत्र प्रयोग को जानने से पहले यह जान दिजे कि इसका प्रयोग सोंच समझ कर किसी एक व्यक्ति के उपर करिएगा। क्योंकि उसके साथ आपका जिंदगी भर का योग बन जाएगा। ना तो फिर आप चाहा कर उससे छुटा पाएँगे ना ही उससे आप अलग कर पाएँगे अपने आपसे। तो करना क्या है? आपको किसी भी दिन, दिन में अर्थात वार कोई सभी हो और मिट्टी लाकर रख लेना है आपको थोड़े से पुतले बनाने के लिए। पुतला बनाने का कायरे जो है आपको मध्यरातरी में जब सब सोजाएं तब पुतला बनाएं पुतला यह सोचकर बनाएं कि जिस व्यक्ति को आपको वश्यभूत करना है उसको ध्यान में रखते हुए पुतले को बनाएं जब पुतले को बनाएं तो आपको अमुक मंत्र ह उसे जाब करते रहना है ओम नमो भगवती सुची चंटालिनी नमह स्वाहा ओम नमो भगवती सुची चंटालिनी नमह स्वाहा यह मंत्र का जाब करते रहना है निरंतर और उसके बाद जब पुतला बन जाए तो मन में आप यहाँ सोचें उस व्यक्ति का कि वह प्रारूप व गहीं का हो तो बहुत अच्छा होगा, दिया जलाएं, उसके सामने पुतले को रखें, और फिर मंत्र का जाप करें, एक माला, बस इतना आपको करना है, और उसके बाद वह व्यक्ति अगली सुबह आपके पास हाजीर हो जाएगा, चाहे इस्त्री हो या पुरूस हो, कितना भ बजे के बाद और तीन बजे से पहले करना है, मध्य रात्री तक, तो यह विधी बहुत ही सक्ति साली है, इसको आप सोस समझ कर प्रयोग करें, अगर कहीं कुछ समझ ना पाएं, तो नंबर जो आपको डिस्प्ले में सो हो रहा है, उसमें वाट्साप या मैसेज कर सकते हैं जय माकाली भगतो